सम्विदा स्वास्थ कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर लगातार दूसरे दिन रहे प्रदेश व्यापी हरताल पर काली पट्टी लगा कर किया विरोध प्रदर्शन प्रदेश भरके संविधा स्वास्थकर्मियों के साथ रीवा के भी संविधा स्वास्थकर्मी अपनी मांगों को लेकर लगातार दूसरे दिन भी प्रदेश व्यापी हड़ताल पर रहे जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं सम्विदा स्वास्थ कर्मी चाहते हैं कि जिस तरह से शिक्षकों, गुरुजी और पंचायत सचीवों को नीमित किया गया है ठीक उसी तरह उनको भी नीमित करके वे सभी लाब दिये जाएं जो अभी हाल ही में नीमित हुए लोगों को दिये जा रहे हैं साथ ही वो चाहते हैं कि उनके साथियों की वापसी भी हो जो किसी वज़े से नौकरी से निकाल दिये गए थे सम्विदा स्वास्थ कर्मी आज काली पट्टी हाथ में बांध कर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे हमारी सिर्फ एक सूत्री मागे हैं निसकासित साथियों की वापसी करते हुए सभी समस्थ सम्विदा कर्मिचारियों को नेमित किया जाए और इस मांग को दज़र रखते हुए हम लोगोंने 19 फरवरी से पूरे प्रदेश वापी आंदोरन का रखा है आज हमारी हर्टाल का दूसरा दिन है इससे हम काला दिवस करों करमा यह बताए सम्विदा कर्मी में जो लोग 10 साल 5 साल से काम कर रहे हैं इसकी माल लीजे 30-35 साल में उन्होंने 19 की उनको सम्विदा ही रखेंगे और उनकी एज भी खतम हो जाएगी ना वो ब्यापम देपर पाएंगे ना वो परमानिंट होंगे तो वो करेंगे क्या आगे यह बताए